स्टूडेंट, लास्ट वीडियो में हमने कहाँ तक सीखा था? द्रुति यानी स्पीड क्या होता है। आज के वीडियो में आपको मैं समझाऊंगी कि द्रुति हम कैसे निकालते हैं, ठीक है बच्चों। हमें तो पता है ना द्रुति का फॉर्मूला क्या है, मोट दूरत्व डिवाइड बाय मोट समय, ठीक है। अगर आपके पास दूरत्व दिया हुआ है और समय दिया हुआ है और आपको द्रुति निकालना है तो ये बहुत ही आसान है। तो चलो मैं आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाती हूँ। तो बच्चों इस फोटो में देखो, एक आदमी गाड़ी चला रहा है और वो क्या कहा जा रहा है, घर से ऑफिस जा रहा है, ठीक है। घर से ऑफिस तक का जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, जो दूरत्व है वो कितना है, 20 किलोमीटर, ठीक है ना। और घर से ऑफिस जाने के लिए उसे 2 घंटा का समय लगता है, ठीक है। तो समय कितना हुआ, 2 घंटा। तो हमारे पास दूरत्व कितना है, 20 किलोमीटर, समय कितना है, 2 घंटा। तो अब हम इसकी मदद से क्या निकालेंगे, द्रुति निकालेंगे। द्रुति यानी स्पीड निकालेंगे। तो स्टूडेंट क्वेश्चन में दूरत्व देके रखा है 20 किलोमीटर और समय है 2 घंटा। तो द्रुति निकालना है तो हमें पता है द्रुति का फॉर्मूला क्या है, मोट दूरत्व डिवाइड बाय मोट समय, ठीक है। तो हमें पता है मोट दूरत्व हमारा यहाँ पे कितना देके रखा है बच्चों, मोट दूरत्व है हमारा 20 किलोमीटर, ठीक है, 20 किलोमीटर है, है ना। दूरत्व हमारा 20 किलोमीटर है। अब इसको हमें डिवाइड करना है किसके साथ, समय के साथ। समय कितना है, 2 घंटा, है ना। अब डिवाइड करो 20 के टेबल में, 22 के टेबल में कब आता है, 2 टेन जा। तो बच्चों स्टूडेंट हमारा आंसर क्या है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। हम इसको एक साथ क्या करते हैं, जब हम करते हैं ना डिवाइड का साइन लगाते हैं तो हम ऐसे डिवाइड है ना, नीचे वाला देखो यहाँ पे तो 1 है, घंटा को हम कैसे लिखेंगे, इसको डिवाइड का साइन ऐसे होता है और ऐसे लिखते हैं, ठीक है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपके पास जब भी दूरत्व दिया हो और समय आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आप द्रुति कैसे निकालोगे, इसी फॉर्मूला में क्या करना, मोट दूरत्व मोट समय में क्या करना, जो भी आपका दिया हुआ है वो बिठा देना और डिवाइड करके देखना, फिर आपका आंसर आ जाएगा। स्टूडेंट দ্রুতির প্রাথমিক একক কি হবে? तो द्रुति का जो प्राथमिक एকক होता है या तो वो मीटर पर सेकेंड होगा, या फिर वो तो मीटर पर मिनट होगा, या फिर किलोमीटर प्रति घंटा। मीटर प्रति सेकेंड, मीटर प्रति मिनट व किलोमीटर प्रति घंटा। किलोमीटर के साथ हमेशा प्रति घंटा ही होगा, उसके साथ मीटर सेकेंड कभी नहीं होगा, ठीक है। तो बच्चों हमेशा ये अच्छे से याद रखना। जैसे मान लो अगर मैं बोलूं कि बताओ इस साइकिल का स्पीड क्या है, तो इस साइकिल का स्पीड जैसे हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, जैसे 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर पर सेकेंड, दस मीटर प्रति सेकेंड। बच्चों, हम ऐसे भी बोल सकते हैं, इस साइकिल का स्पीड है छह मीटर प्रति मिनट, ठीक है, छह मीटर प्रति मिनट या फिर सिक्स मीटर पर मिनट, ठीक है। तो इसमें प्राथमिक एकक क्या है, मीटर पर सेकेंड या फिर मीटर पर मिनट। स्टूडेंट, ये जो गाड़ी आपको फोटो में दिखाई दे रहा है ना, अगर इसका स्पीड कहूँ तो हम ऐसे कर सकते हैं ना, जैसे इसका स्पीड है फोर्टी किलोमीटर, ठीक है, फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटा। तो किलोमीटर के साथ हमेशा घंटा ही होगा, ठीक है, किलोमीटर के साथ कभी भी मीटर सेकंड नहीं होगा। अगर ऐसा हुआ तो हमें क्या करना पड़ेगा, मीटर और सेकंड को घंटे में परिवर्तन करना पड़ेगा। वो मैं आपको बाद में सिखाऊंगी। तो आपने सीख लिया ना द्रुति का प्राथमिक एकक क्या क्या होता है।
स्टूडेंट, अभी हम क्या सीखेंगे, घंटे को मिनट में, मिनट को सेकंड में, ये सब कैसे परिवर्तन करते हैं, ठीक है, तो वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो बच्चों, हमें क्या पता है एक घंटे में कितना मिनट होता है, सिक्सटी मिनट। एक घंटे में कितना मिनट, सिक्सटी मिनट। और एक मिनट में कितना सेकंड, सिक्सटी सेकंड। इसे याद रखना, ठीक है। एक घंटे में कितना मिनट होता है, सिक्सटी मिनट, और एक मिनट में कितना सेकंड, सिक्सटी सेकंड, ठीक है। तो बच्चों, अगर आपको बोला गया है, ठीक है, घंटे को मिनट में परिवर्तन करो, तो घंटे को जब मिनट में हम परिवर्तन करते हैं तो हम इंटू सिक्सटी करते हैं, ठीक है, तो इंटू सिक्सटी। और जब मिनट को घंटे में परिवर्तन करना होता है तो डिवाइड बाय सिक्सटी। ये आप कैसे याद रखोगे बच्चों, घंटा बड़ा होता है, मिनट छोटा होता है। तो बच्चों, जब हम मल्टीप्लाई करते हैं, इंटू करते हैं, चीजें क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, है ना। जैसे फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वैसे ही, ठीक है, मिनट छोटा है ना, तो जब हो हम जब डिवाइड करते हैं तो चीजें छोटी हो जाती है, है ना। जैसे फाइव को फाइव से डिवाइड करो वन, तो जब बड़े से, ठीक है, घंटा बड़ा है, मिनट छोटा है, बड़े से छोटा करें ना तो बड़ा यानी इंटू, और मिनट घंटे से छोटा है, छोटे से बड़ा, छोटा यानी डिवाइड, तो डिवाइड बाय सिक्सटी। अब बोला गया है पांच घंटे को मिनट में परिवर्तन करो, तो हमने क्या बोला था, घंटे को जब मिनट में परिवर्तन करते हैं तो हम क्या करते हैं, इंटू सिक्सटी। तो बच्चों आंसर हमारा क्या आएगा, सिक्स फाइव जा थर्टी होता है और फाइव जीरो जा जीरो, यानी तीन सौ मिनट, ठीक है। पांच घंटे में कितना मिनट होता है, तीन सौ मिनट होता है। अब बोला है 120 मिनट को घंटे में परिवर्तन करो। जब हम मिनट को घंटे में परिवर्तन करते हैं तो हम डिवाइड करते हैं, डिवाइड बाय सिक्सटी, ठीक है। 120 को किससे डिवाइड करो, 60 से। देखो ऊपर भी जीरो है, नीचे भी जीरो है, जीरो जीरो एक दूसरे को काट देता है। सिक्स के टेबल में ट्वेल्व कब आता है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी 120 मिनट में कितना होता है आंसर, कितना मिनट होता है, 120 मिनट में दो घंटा होता है। तो बच्चों ये इतना हार्ड नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिस करोगे तो आसानी से समझ में आएगा ये। तो बच्चों हमने घंटा और मिनट का सीख लिया, वैसे ही अब हम घंटा और सेकंड का सीखेंगे। तो बच्चों एक घंटे में, ठीक है, क्या लिखा है, एक घंटे में कितना सेकंड होता है। तो एक घंटे में 60 मिनट होता है, 60 मिनट में 60 सेकंड होता है। 60 इंटू सिक्सटी करो, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है, और दो जीरो है ना, पीछे दो जीरो लगा दो, तीन हजार छह सौ सेकेंड होते हैं। अगर कोई आपसे पूछे एक घंटे में कितना सेकेंड होता है, तीन हजार छह सौ सेकेंड होता है, ठीक है। सिक्सटी इंटू सिक्सटी कैसे हुआ, एक घंटे में, एक घंटे में सिक्सटी मिनट, सिक्सटी मिनट में सिक्सटी सेकेंड, तो दो बार सिक्सटी सिक्सटी हमने इंटू किया तो तीन हजार छह सौ सेकेंड निकला। वैसे बच्चों देखो, घंटा को सेकेंड में परिवर्तन करना है, यानी बड़े से छोटा, बड़ा यानी इंटू, इंटू थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करेंगे। वैसे ही सेकंड को जब घंटा में बदलना होता है, सेकंड क्या होता है, छोटा है घंटे से, छोटे से बड़ा, छोटा यानी डिवाइड, तो डिवाइड करेंगे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से। तो दो घंटे में कितना सेकंड है, तो क्या करेंगे, घंटे को सेकंड में परिवर्तन करना है, घंटा यानी बड़ा, सेकंड यानी छोटा, बड़े से छोटा यानी डिवाइड करेंगे तीन हजार छह सौ से, ठीक है। तो इंटू करेंगे, सॉरी बच्चों इंटू करेंगे, ठीक है। टू जीरो जा जीरो होता है, टू जीरो जा जीरो, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री टू जा सिक्स होता है, तो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड हमारा आंसर आएगा बच्चों सेकेंड, ठीक है। ये मैंने शॉर्टकट में लिख दिया। वैसे ही बोला है कि सात हजार दो सौ सेकेंड में कितना घंटा होता है, तो हम इसको क्या करेंगे, सात हजार दो सौ में सात हजार दो सौ को डिवाइड करो, सात हजार दो सौ को तीन हजार छह सौ से डिवाइड करो, कितना आएगा, जीरो जीरो काट देगा एक दूसरे को, है ना। थर्टी सिक्स के टेबल में सेवेंटी टू कब आता है, टू में आता है, डिवाइड कर ना हमने टू घंटा, दुई घंटा, ठीक है। तो ऐसे निकालना है स्टूडेंट, प्रैक्टिस करोगे तो आसान लगेगा ये सब। स्टूडेंट अब हम सीखेंगे किलोमीटर को मीटर और मीटर को किलोमीटर में कैसे परिवर्तन करते हैं, ठीक है। तो किलोमीटर को जब मीटर में परिवर्तन करना होता है तो हम हमेशा इंटू थाउजेंड करते हैं, ठीक है। बड़े से छोटा, बड़े से छोटा हमेशा इंटू, मैं बोल रही हूँ, ठीक है। मैंने पहले भी बोला है जब बड़े से छोटा करते हैं तो हम इंटू करते हैं। और मीटर को किलोमीटर में जब भी करना हो, जब भी कोई भी नंबर हो, चाहे जब भी आपको मीटर को किलोमीटर में परिवर्तन करना हो, छोटे से बड़ा, मीटर किलोमीटर से छोटा होता है, छोटे से बड़ा डिवाइड बाय थाउजेंड। तो पांच किलोमीटर दिया हुआ है और इसको मीटर में परिवर्तन करना है, तो हम क्या करेंगे, फाइव इंटू थाउजेंड करो। फाइव इंटू थाउजेंड क्या होता है, फाइव थाउजेंड मीटर। कितना आसानी से हमने निकाल लिया ना बच्चों। वैसे अभी दिया हुआ है थ्री ट्वेंटी सिक्स मीटर को, ठीक है, मीटर को अभी किलोमीटर में बदलो तो 326 डिवाइड करना है ना, डिवाइड बाय थाउजेंड करना है स्टूडेंट, ठीक है। तो थाउजेंड करना है तो कितना जीरो है, एक दो तीन, तीन जीरो है तो तीन नंबर के आगे डेसिमल लगेगा ना, पॉइंट लगेगा, तो zero point three two six. एक जीरो होने से एक नंबर के आगे पॉइंट लगता है, यहाँ पे तो तीन जीरो है, एक दो तीन, इसलिए एक दो तीन, तीन नंबर के आगे डेसिमल लगेगा। तो 326 मीटर यानी कितना होता है, zero point two six kilometre होता है बच्चों। तो आसान है ना, इसे हमेशा याद रखना, ठीक है ना, और प्रैक्टिस भी करना अच्छे से। तो बच्चों जैसे क्वेश्चन में देकर रखा है दूरत्व है 20 किलोमीटर और समय है 180 मिनट, तो हमें द्रुति निकालना है, ठीक है। तो चलो मैं इसको सॉल्व करती हूँ। तो बच्चों मैंने क्या बोला था, किलोमीटर के साथ हमेशा घंटा होता है, किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन ये तो मिनट में है, तो मिनट को अभी हमें किस में परिवर्तन करना है, घंटे में परिवर्तन करना है, ठीक है। तो मिनट कितना देके रखा है, ठीक है, मिनट है, एक घंटे में कितना आता है, 60 मिनट होता है ना। एक घंटे में हमें क्या पता है, एक घंटे में 60 मिनट होता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, 180 मिनट को हमें घंटे में करना है परिवर्तन। तो बच्चों 180 को किससे डिवाइड करेंगे हम, है ना, <clears throat> minute को घंटे में परिवर्तन करना है, घंटा मिनट से घंटा यानी छोटे से बड़ा, है ना। मिनट को जब भी घंटे में करते हैं तो डिवाइड करते हैं, तो जीरो जीरो कट गया, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन। तो आंसर क्या है बच्चों, तीन घंटा, ठीक है। आंसर आ गया ना हमारा, तीन घंटा हो गया, ठीक है। तो अभी हम कैसे निकालेंगे, द्रुति का फॉर्मूला हमें मालूम है ना स्टूडेंट। द्रुति क्या होता है, द्रुति होता है दूरत्व, ठीक है। मोट दूरत्व नहीं लिखने से भी होगा, दूरत्व लिखो, दूरत्व डिवाइड बाय समय, ठीक है। अभी ये तो हमने लिख दिया है ना, तो दूरत्व डिवाइड बाय समय हमने लिख लिया है। दूरत्व है हमारा कितना निकाला, तीन घंटा निकाला, ठीक है। तो बच्चों अभी हम इसको डिवाइड करते हैं, चलो यहाँ पे मैंने डिवाइड कर लिया है, ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करते हैं, three six three one six one three six eighteen होता है, ठीक है। तो थ्री सिक्स एटीन होता है, फोर यहाँ से गया, टेन से एट माइनस करेंगे, यहाँ से कैरी करो, टेन से एट टू पॉइंट जीरो, फिर से सिक्स। तो बच्चों ऐसे करके हमारा आंसर आया six point six kilometre प्रति घंटा, ठीक है। किलोमीटर तो हमें पता ही है ना, किलोमीटर प्रति घंटा हमारा आंसर आ गया। ठीक है, इसमें हमने क्या किया, मिनट में देके रखा था समय, हमने घंटे में परिवर्तन करके उसे निकाल लिया।
तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हमने सीखा ना द्रुति कैसे निकालते हैं, फिर उसके बाद घंटे को मिनट में कैसे परिवर्तन करते हैं, मिनट को घंटे में कैसे करते हैं, घंटे को सेकंड में, सेकंड को घंटे में, फिर किलोमीटर से मीटर, मीटर से किलोमीटर हम कैसे परिवर्तन करते हैं, मैंने उसको आज मैंने आपको इसके बारे में सिखाया इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बारे में सीखेंगे कि दूरत्व कैसे निकालते हैं। ठीक है, थैंक यू स्टूडेंट.